Behavior modification technique जो कि गाइडिंग एंड काउंसलिंग में काफ़ी डिटेल में पढ़ाया जाता है एंड कई सारे काउंसलर्स इस टेक्निक को यूज़ करते हैं कई चेंजेस लाने के लिए। So behavior modification techniques are widely used in guidance and counselling to help individual identify and change specific behaviour that are causing difficulties और हिंडरिंग their personal growth. यानी कि ये जो बिहेवियर मॉडिफिकेशन टेक्निक है ना, ये Guidance and Counselling में बहुत ज़्यादा यूज़ होती है एंड ये इंडिविजुअल्स को हेल्प करती है किस चीज़ में कि वो कोई भी ऐसा बिहेवियर जो उनको परेशान कर रहा है या उनके लिए डिफ़िकल्टी क्रिएट कर रहा है उसको आइडेंटिफाई करे और उसको चेंज करे। और इनफैक्ट ऐसी कोई भी चीज़ जो उनकी पर्सनल ग्रोथ में you know problem create कर रही है उस चीज़ को आइडेंटिफाई करके, उस बिहेवियर को आइडेंटिफाई करके उसको चेंज करने की कोशिश करें। नाउ ये ना it's not something कि कोई पर्सन टीचर आके आपको बता देगा और आप कर लोगे, नो, it is something जो, अ, मतलब अगर इसमें इतने सारे तरीके हैं कि वो एक प्रोफेशनल सेटिंग में अच्छे से होते हैं। तो अगर आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है तो you can mention 4 और 5 of them depending upon the marks, कितने मार्क्स का ये क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है। सो सबसे commonly used behavior modification technique जो है उनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले है self monitoring. Now what does that mean? देखिए, सेल्फ मॉनिटरिंग नाम से ही आपको पता चल रहा होगा, खुद को मॉनिटर करना, अपने खुद के बिहेवियर का ट्रैक रखना, अपने खुद के थॉट्स का ट्रैक रखना, अपने इमोशंस का ट्रैक रखना कि हम क्या चाह रहे हैं, क्या हमें पता है, हम अपने, अपने बारे में अवेयर होना इस सेल्फ मॉनिटरिंग यहाँ पर, ठीक है। जब आप सेल्फ मॉनिटरिंग करते हो, सपोज मुझे बहुत मीठा खाना पसंद है, एग्जाम्पल दे रही हूँ, ठीक है। अब मेरी आदत है कि मैं हर चीज़ खाने के बाद मीठा खाती हूँ हर थोड़ी देर में। सो, अब क्या होगा ना, मुझे ये पता है कि ये बहुत गलत चीज़ है, it's very a bad habit, तो मैं खुद को मॉनिटर करूंगी कि मुझे कहाँ कहाँ पे you know मीठा खाने का एकदम से मन करता है, ट्रिगर क्या होता है। तो कई बार पता चलता है कि मीठा खाने का मन होता नहीं है, बट अगर मीठा दिख जाता है तो मन हो गया, so that is a trigger, ठीक है, कि वो दिखते ही हमें मन कर गया। सो, हम अपने पैटर्न्स को समझने की कोशिश करते हैं, ट्रिगर समझने की कोशिश करते हैं, और हम, हमें पता ही है कि sugar is not good for your health, तो हम उसके कॉन्सिक्वेंसेस भी समझने की कोशिश करते हैं। अब जब आपको अपने बारे में इतना रियलाइजेशन हो जाता है ना कि ये गलत कर रहा हूँ मैं, या मैं ये गलत कर रही हूँ, मुझे ये नहीं करना चाहिए, तो ऑटोमेटिकली आपका ना कुछ चीज़ें अपने आप ठीक हो जाती हैं, ठीक है। सर्टेन बिहेवियर पैटर्न्स ऐसे होते हैं जो आपके चेंज हो सकते हैं अगर आप खुद को समझ पाओ या सेल्फ मॉनिटर कर पाओ। So that is one of the thing. Then comes goal setting. Goal setting का मतलब होता है, ये हमेशा बार-बार रिपीट होता है, that is smart, that is specific, measurable, attainable, relevant and time bound. जब भी आप अपने लिए गोल सेट करते हैं कि मैं ये अचीव करना चाहता हूँ, तो गोल बहुत स्पेसिफिक होने चाहिए। ये थोड़ी कि मैं आज सोचूं आज मैं प्राइम मिनिस्टर बन जाऊं, that is not a specific goal. मैं चाहती हूँ कि मैं जिस फील्ड में हूँ उसमें बहुत अच्छा करूँ और काफ़ी अच्छे से you know उसमें एक्सेल करूँ। तो अपनी फील्ड के हिसाब से एक स्पेसिफिक गोल लिया, मैं उसको मेजर कर सकूं कि कितनी इंप्रूवमेंट हुई है पहले से।
क्या वो अटेनेबल है, क्या मैं उस गोल को अचीव कर सकती हूँ, क्या वो रेलेवेंट गोल है, मतलब उसका कोई मतलब है या ऐसे ही बस हवा में बात करी है। एंड टाइम के साथ कि वो मतलब जितना टाइम मैंने सोचा है उसमें पूरा हो जाएगा। तो ये ना एक बहुत ही एसेंशियल टेक्निक होती है बिहेवियर मॉडिफिकेशन में। तो इसमें पता है क्या होता है, जब काउंसलर और क्लाइंट मिलते हैं तो वो अपने लिए गोल सेट करते हैं कि हमें इस पूरे महीने में ऐसा करना है, इस पर्टिकुलर टाइप से बिहेव करना है, ठीक है। और उनके टारगेट एकदम क्लियर होते हैं कि हमें अपने बिहेवियर में, suppose if there is a person who is smoking, तो उसका टारगेट क्लियर होगा कि मुझे ऐसा गोल है। अब सपोज वो दिन में टेन सिगरेट्स पी रहा है, ठीक है, उसने देखा काउंसलर, वैसे तो इसके लिए मेडिकल एक्सपर्ट्स की हेल्प ले लेते हैं, बट स्टिल उसको क्योंकि पता है कि ये बिहेवियर से रिलेटेड है तो उसने काउंसलर को कंसल्ट किया। काउंसलर ने बोला कि टेन की जगह आपका इस महीने का गोल है, you are going to have only five cigarettes a day. तो ये ऐसा है कि अचीवेबल है, मुश्किल नहीं है, बट इसमें आप अब मेजर भी कर सकते हो कि कहाँ पे गड़बड़ हो रही है, कहाँ पे नहीं हो रही है। तो काउंसलर और क्लाइंट मिलके you know they will set the goal कि हमें ये चीज़ अचीव करनी है। और गोल की वजह से ना किसी भी पर्सन को डायरेक्शन पता चलती है कि हम सही कर रहे हैं, सही डायरेक्शन में जा रहे हैं, नहीं जा रहे हैं, उन्हें मोटिवेशन मिलती है। एंड उन्हें जब वो चीज़ अचीव कर लेते हैं, तो सपोज द पर्सन जो दस सिगरेट दिन में पीता था, इट इज, मतलब ही और she is having only five cigarettes in a day, तो वो उसका ऑटोमेटिकली माइंड कैसे चेंज होगा कि अरे यार मैं तो कर पा रहा हूँ, तो फिर अगले महीने वो और कम की तरफ बढ़ पाएगा। अब एकदम से वो कह दे कि मैं पूरे महीने एक भी सिगरेट नहीं पीऊंगा, तो आपको पता ही होगा कि जो लोग सिगरेट्स पीते हैं उन लोगों के साथ ये चक्कर होता है कि उनको विड्रॉल सिंड्रोम होता है, मतलब, अ, जैसे ही वो छोड़ते हैं उनकी बॉडी बहुत अच्छे से रिएक्ट नहीं करती है। तो मैं आपको समझाने के लिए यूज़ कर रही हूँ कि गोल सेटिंग कितनी यूजफुल हो सकती है, और ये तो मतलब बेसिक एग्जाम्पल है, आप बहुत ज़्यादा फील्ड में इसको यूज़ कर सकते हो। नाउ पॉजिटिव और नेगेटिव रीइंफोर्समेंट के बारे में आपने बहुत बार पढ़ा होगा, बिकॉज ऑब्वियसली अगर आप B.ED के स्टूडेंट हो। पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट होता है आप किसी को रिवॉर्ड दे रहे हो या इंसेंटिव दे रहे हो जब वो कोई डिजायर्ड जो बिहेवियर आप चाहते हो वो अच्छा बिहेवियर वो शो कर रहा है। तो ये जैसे मैं क्लास में, अ, एग्जाम्स जब क्लास टेस्ट थे तो उससे एक हफ्ते पहले आई जस्ट यू नो मैं चॉकलेट्स लेके गई। मैंने बच्चों को बोला कि बच्चों आप में से जो सबसे अच्छा करेगा पूरी क्लास में, आई एम, मतलब मैं उस बच्चे को चॉकलेट दूंगी। तो यहाँ पे ऐसा नहीं कि रोज़ रोज़ हो रहा है, बट अगर तीन चार महीने में एक बार ये चीज़ हुई तो बच्चों के दिमाग में आया कि अगर मैं ये काम करता हूँ, मैं अच्छा परफॉर्म करता हूँ तो मुझे चॉकलेट मिलेगी। तो उनके लिए रिवॉर्ड सिस्टम यहाँ पे काम कर रहा है कि भाई ये करने से मुझे कुछ फायदा होगा, ठीक है। तो वो पॉसिबिलिटी है कि उनके मार्क्स और अच्छे हो जाएं और वो अपना पॉजिटिव बिहेवियर और अच्छे से शो करें, ठीक है। It can be use to motivate individual, individuals को मोटिवेट करने में मदद करता है, एंड पॉसिबिलिटी है कि उनका पॉजिटिव बिहेवियर रिपीट होगा। रिवॉर्ड्स कैन बी टेंजिबल, जैसे कि प्रेज। अच्छा ये भी हो सकते हैं कि आप उसको यू नो कोई चीज़ दे दो, कोई चॉकलेट दे दो, आप उसे काउंट करके बता सकते हो। और इंटेंजिबल मतलब आप बच्चे को बहुत तारीफ करो, उसको बोलो कि देखो अब मैं लीडर बोर्ड पे आपका नाम लगा रही हूँ। तो ये सब चीज़ें दोनों तरीके से पॉसिबल हैं, and according to the need of the student और प्रेफरेंस ऑफ द, uh, स्टूडेंट आप इस चीज़ को फॉलो कर सकते हो। बट यहाँ पे पॉजिटिव का मतलब है आपने इंसेंटिव दिया।
अब नेगेटिव रीइंफोर्समेंट का मतलब क्या होता है? आप कोई भी अनप्लीजेंट स्टिमुली या ऐसी कोई चीज जो बच्चे को नहीं पसंद है वो हटा देते हो जब वो अच्छा परफॉर्म करता है। एग्जाम्पल देती हूँ, एक मदर है जो अपने बच्चों से सपोज पाँच काम करवा रही है कि बेटा आपको ये पाँच काम डेली के करने हैं, ठीक है। अब उस बच्चे ने कुछ ऐसा काम किया जो मदर को अच्छा लगता है या उसको लगता है कि मदर को कि बच्चा बहुत ही you know बहुत पढ़ाई कर रहा है या कुछ है, तो मदर ने कहा कि बेटा आप पढ़ाई कर रहे हो तो अब मैं तुमसे केवल चार काम कराऊं। तो यहाँ पे एक काम जो बच्चे को कम पसंद था वो हटा दिया गया जस्ट because उसने डिजायर्ड बिहेवियर शो करा। So that is your negative reinforcement, जिसमें आपने अनप्लीजेंट और जो भी बच्चे को नहीं पसंद है उसको हटा दिया जब उसने डिजायर्ड बिहेवियर शो किया। For example, if a student complete their assignment on time, they may be exempted from a particular course. यानी कि अगर एक स्टूडेंट है जिसने अपना असाइनमेंट टाइम से कंप्लीट कर लिया तो हो सकता है उनको एक काम ना दें जो पहले देते थे। नेगेटिव रीइंफोर्समेंट का फोकस होता है कि डिजायर्ड बिहेवियर को हम बढ़ाना चाहते हैं, जो अच्छा बिहेवियर हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो हम चाहते हैं बढ़े, लेकिन हम कैसे करेंगे? हम नेगेटिव एक्सपीरियंसेस रिड्यूस करेंगे। ये नहीं कि हम पनिश, मतलब ये नेगेटिव रीइंफोर्समेंट, रीइंफोर्समेंट ये भी हो सकता है कि आप पनिशमेंट दो, बट ये नहीं करना है आपको, वो बहुत मेंटली गलत असर डाल देगा। अब देखो पनिशमेंट का भी है यहाँ पे, लेकिन इसको ना एक प्रॉपर सेटिंग में यूज कर सकते हैं। ये नहीं कि पेरेंट्स बच्चे को मारे जा रहे हैं, पीटे जा रहे हैं क्योंकि ये तो बिहेवियरल थेरेपी है, ऐसा नहीं होता है। पनिशमेंट होता है कि आप कोई भी नेगेटिव कॉन्सिक्वेंस लगा रहे हो ताकि आप अनडिजायरेबल बिहेवियर अचीव करो। ऑल्दो इसको हमेशा से बहुत ज़्यादा इफेक्टिव कम माना गया है, because इसको कहते हैं कि अगर ढंग से ना करा जाए तो लॉन्ग टर्म में अफेक्ट होता है। अब जैसे पेरेंट्स कई बार करते हैं, बच्चे को पीट दिया कि तुमने अच्छा ये नहीं करा, लो पिटाई खाओ, तो अब उसका पॉजिटिव असर कुछ नहीं होगा, बच्चा डर के मारे कर तो लेगा लेकिन कहीं ना कहीं वो लॉन्ग टर्म में अफेक्ट होगा। पनिशमेंट मतलब आप उसको कोई और चीज़ भी बोल सकते हो। सपोज बच्चे को ड्राइंग करना बहुत पसंद है तो you can just say कि आपने अच्छा ऐसा करा है, अब मैं आपको एक हफ्ते तक या फिर एक दिन तक ड्राइंग नहीं करने दूंगा। तो that can also be a punishment, लेकिन इसको बहुत कंट्रोल्ड सेटिंग में और बहुत ध्यान से करना पड़ता है, क्योंकि जब आप इसको इनकरेक्टली यूज करोगे तो उससे बच्चे के emotional and psychological you know पूरे उस पर बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। एंड ये तब ज़्यादा इफेक्टिव है जब आप चाह रहे हो कि अच्छा बिहेवियर हो एंड आप किसी बिहेवियर को शेप करना चाह रहे हो बच्चे के अंदर, बच्चे के अंदर कोई हैबिट डेवलप करना चाह रहे हो। अच्छा तुमने दस पेज राइटिंग नहीं लिखी आज, ठीक है, तो तुम आज ड्राइंग भी नहीं करोगे। तो that is the punishment जो कि बच्चे को ऐसे साइकोलॉजिकली बहुत हार्म नहीं करेगा, बट उसको ये पता चलेगा कि यार मुझे अगर आज मैंने मतलब राइटिंग नहीं लिखी तो मुझे आज ड्राइंग भी नहीं मिलेगी, तो ये तो गलत हो गया। तो वो बच्चा वो बिहेवियर शो करेगा जिससे उसको वो ड्राइंग मिले, ठीक है। That can also be a form of punishment, but again मार पिटाई करना is not punishment. Shaping, shaping का मतलब होता है आप क्या कर रहे हो, आप किसी बिहेवियर को मतलब धीरे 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 जो आप चाहते हो उस बिहेवियर तक लेके जाओ। सपोज एक बच्चा है, मैं एग्जाम्पल देती हूँ, जिसको आप चाहते हो, अगेन वही एग्जाम्पल देती हूँ, आप चाहते हो कि वो बच्चे की राइटिंग बहुत अच्छी हो जाए, ठीक है, आप चाहते हो कि बहुत अच्छा लिखे, लेकिन उस बच्चे को लिखना बिल्कुल नहीं पसंद। तो आप धीरे धीरे उसको बोलोगे कि बेटा एक काम करो, तुम दो लाइन लिखो आज, फिर आप अगले दिन बोलोगे बेटा एक काम करो, चार लाइन लिखो आज। फिर उसको ऐसे धीरे धीरे करके ना, आप एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस था जिसमें आप दो पेज राइटिंग लिखवाना चाहते थे, उसको आपने छोटे छोटे स्टेप्स में बांट के उस बच्चे को धीरे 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 आप उसको आगे बढ़ा रहे हो। सो, इससे क्या होता है ना, इंडिविजुअल के नए स्किल्स डेवलप होते हैं एंड उनकी जो एग्जिस्टिंग एबिलिटीज़ है उसी पे नई चीज़ें डेवलप होना शुरू करती है। तो you are shaping the child. किसी भी बच्चे को आप इन्वायरमेंट से प्यार करना एक दिन में नहीं सिखा सकते, आप अपने एक्शन से सिखा सकते हो कि बेटा ये प्लास्टिक है, इसको कम यूज़ करने की कोशिश करो, ये हमारा पॉसिबिलिटी है कि हम इसको यूज़ कर सकते हैं, यानी हम पेपर यूज़ कर सकते हैं। तो आप धीरे धीरे बच्चे को ना शेप कर सकते हो। That is one of the thing जो टी-, जो बच्चों के टीचर्स के हाथ में होती है, लेकिन ये स्टेप बाय स्टेप होता है, एक दिन में नहीं होता है। Then comes modelling. Modelling में होता है कि हम किसी दूसरे का बिहेवियर इमिटेट करते हैं या ऑब्जर्व करते हैं। तो काउंसलर्स ना कई बार ऐसे करते हैं, देखो सपोज ये हैं, इन्होंने बहुत कुछ अचीव किया है, हम भी कर सकते हैं। जैसे सपोज हम बोलते हैं कि आइंस्टाइन के लिए बोलते हैं कि ठीक है ये हैं, इनके साथ ये हुआ था या उन्होंने ये चीज़ ट्राई की थी। एडिसन के लिए बोलते हैं कि वो हज़ार बार फेल हुए उसके बाद, लेकिन वो सक्सेस उन्होंने पाई। तो हमने एक मॉडलिंग टेक्निक से बच्चे को पॉजिटिव एग्जाम्पल दिया, एक रोल मॉडल बना के दिया, और फिर बच्चा भी you know वो एक्सपेक्ट करता है कि अच्छा ये कर सकते हैं तो मैं भी कर सकता हूँ। बच्चे के अंदर वो कॉन्फिडेंस गेन होता है और वो भी उन चीज़ों को अडॉप्ट करना शुरू कर देता है कि ठीक है मैं हज़ार बार फेल भी होऊँगा लेकिन मुझे मेहनत करनी है। So that is your modelling, जिसमें बिहेवियर चेंज कर रहे हो आप, गिविंग और making you know imitating the behaviour of other. फिर आया cognitive restructuring. Cognitive restructuring focuses on identifying and challenging negative और irrational thoughts that contribute to negative behaviour और इमोशनल डिस्ट्रेस। यानी कि कोई बच्चा सपोज क्लास में बहुत मिसयूज करता है, गलत वर्ड बोलता है, ठीक है, तो हम समझने की कोशिश करेंगे कि ऐसी क्या चीज़ होती है, ऐसे कौन से थॉट्स उसके माइंड में आते हैं कि वो इस तरह का बिहेवियर शो कर रहा है। इससे ना हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा समझ पाते हैं, प्लस इससे इंडिविजुअल एक रियलिस्टिक, पॉजिटिव और एडप्टिव थिंकिंग पैटर्न्स बनाता है, डेवलप करता है। इंडिविजुअल को आता है कि अच्छा ऐसा हो सकता है, ये पॉजिटिव तरीका है, this is the adaptive thinking pattern, so this is also possible. By replacing negative thoughts with positive or neutral ones, individual can change their emotional response and subsequent behavior. यानी कि कोई भी इंडिविजुअल जब रिप्लेस करता है अपने नेगेटिव थॉट्स को पॉजिटिव के साथ, तो इंडिविजुअल का जो इमोशनल रिस्पॉन्स है और सब्सिक्वेंट बिहेवियर है वो चेंज होता है। तो बेसिकली आपने रीस्ट्रक्चर करा।
आपने नेगेटिव थॉट्स को निकालने की कोशिश करी और उसकी जगह आपने पॉजिटिव थॉट्स डेवलप करने की कोशिश करी। किसी को ऐसा लग रहा है कि वो हर बच्चे के साथ गुस्सा में, मतलब एक बच्चा है जो दूसरे बच्चों को हमेशा गलत समझता है कि इसने मेरा कुछ सामान ले लिया, ये बुरा है, ये बुरा है। तो अब काउंसलर समझेगा कि बेटा ऐसा आपको क्यों लग रहा है, तो फिर वो धीरे धीरे काउंसलर बच्चे के अंदर ना अच्छे थॉट्स डालना शुरू करेगा कि नहीं बेटा आपको ऐसा लग रहा है बट ये पॉसिबिलिटी है कि उसने ऐसा इसलिए करा हो। तो ये आपका कॉग्निटिव रीस्ट्रक्चरिंग में आता है जो बच्चे को काफ़ी हद तक चेंज कर सकता है and it is also one of the you know cognitive behavioural therapy but mostly cognitive side. Social skill training, अगर आप किसी बच्चे को सोशल स्किल्स ट्रेनिंग देते हो, जैसे कि उसके you know अपने इंटरपर्सनल स्किल्स, वो जैसे बाकी लोगों से बात करता है, उसका जो बिहेवियर है, किस तरह से उसे लोगों के साथ ग्रीट करना चाहिए, किस तरह से उसे अगर कोई प्रॉब्लम हो गई है तो you know अडेप्ट करना चाहिए, तो इससे ना अपने आप ही सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ता है और रिलेशनशिप इंप्रूव होते हैं। ठीक है, that is also one of the behavioural technique. ये वाला जो साइड है ये थोड़ा सा कॉग्निटिव है, this is not exactly the behavioural therapy, but cognitive behavioural therapy में इसको थोड़ा बहुत आप you know you can apply. बाकी सारे मोस्टली आपके ऐसे होते हैं कि they are your behavioural you know जिसे कहते हैं आपके एक्सपेक्ट्स हो सकते हैं। नाउ अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल बटन को प्रेस कीजिएगा एंड uh, आप लोग क्या कर सकते हैं ना, playlist ज़रूर विजिट कीजिएगा। playlist में सारी video free of cost available है एंड मैंने फोल्डर्स में अरेंज करी हुई है ताकि आपको ढूंढने में प्रॉब्लम ना हो। playlist में, के अलावा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक है, that is buy me a book. अगर मेरी किसी भी वीडियो से आपको एग्जाम टाइम में कभी भी बेनिफिट हुआ है, आप कुछ हेल्प करना चाहते हैं तो उस लिंक को यूज़ करके you can actually buy me a book by, by paying whatever the amount you want, it is completely up to you. And कोई वीडियो नहीं मिल रही है, कोई डाउट है, कोई टॉपिक नहीं समझ में आया तो प्लीज़ कमेंट करिएगा, I try to help you out. Thank you so much, have a nice day, I see you next time in the next video.